मेरे साथ नली तैयब जी मौझूद है और बहुत इंटरस्टिंग कंपोजिशन वो बना रही है ट्रडिशनल आर्ट पर काम कर रही है बहुत डेकरूटिक काम है बहुत कलरफुल काम है और काफी सारे आर्टवक में देखा है कि फ्लोरसेंट कलर का भी यूज़ करती है और ए तो मैं नहीं बता सकती आपको लेकिन बस लगी रही मैं और साल भर कही काम है यह तो इसको क्या थीम लेकर कापने एक साथ कंबाइन किया है मैं अबस्ट्राइक्ट आट मैं एकदम से मेरी रूची हुई तो मैंने सोचा कि इस बार मैं फॉर्म या रेप्रिजेंटेशनल ज यानि एक तरफ फिगुरिटिव आट और एक तरफ अबस्ट्राइक आट ने फॉर्म तो इसमें डेफिनली हैं बड़ा रियलिस्टिक फॉर्म भी हैं तो आप कैसे बोल सकते हैं क्योंकि एक तिहाई इसमें पेंटिंग्स अबस्ट्रेक्ट हैं तो किस तरह से आपका मोडि अबस्ट्रेक्शन की तरफ ले ही जाता है और सही माने में कोई भी जॉर्नी यह हर आटिस्की जॉर्नी में मुझे लगता है ऐसे हो होगा कि वो रियलिस्टिक आट की तरफ से अगर शुरू करता है तो अपनी कुछ पर्सनल चीजें डालने से वैसे ही आप थोड़ा सा उस अब जैसे बच्चे ड्रो करते हैं पेंट करते हैं वो तो बच्पन से मैंने करा है पट किसी ने सीरियसली नहीं लिया मेरा आट मैंने भी अपने आपको सीरियसली नहीं लिया हाथ अच्छा था बच्पन से तो कभी कोई कह देता था कि हमारी वाल बहुत ऐसी खाली-खाली कुछ बना दो ऐसे ही शौक या होबी की तरह करती थी फिर मेरी मदर की 2011 में एकदम से डेथ हो गई और अपने फादर को में ले आई थी अपने साथ रहने के लिए और कुछ मैनों में पता चला कि वो उनको कैंसर है तो अब मैंने का एक पेरंट तो चला गया अब दूसरा भी जाने की तैयारी में है तो हमने मेरे हजबन ने और मैंने अपनी लाइफ बिल्कुल खतम करती हमने जितना हमारा टाइम था हम उनके साथ स्पेंड करते थे लेकिन सारे दिन घर में बैठना बिना कुछ करे वे बड़ा मतला और दिमाग था परिशान तो मुझे लगा कि कही यह ऐसे फोकस कर लेना चाहिए किसी काम में जिससे कि बहुत जादा सोचना ना पड़े कि मुझे पता था कि आने वाले जो दिन है उसमें इनकी कंडिशन और बिगरती जाएगी तो इस तरह से शुरू हाट और जब तक उनकी डेथ हुई तो मेरे पास एक पूरा शो तयार था और यह मेरे फादर अपनी 91 बर्थडे पर गुजर गए 2013 में on the 29th of December और February में मैंने अपना शो करा जैसे आप यह सेल्फ टॉट हैं तो आप ड्रॉ कर रहे हैं पेंटिंग बना रहे हैं तो आपको क्या रिलाइज हुआ कि मेरा इस तरह का आट वर्क है इस लेविल में प उसी साल जब मैं करती गई और उंका काम देखा मैंने सच मानिये तो कुछ लोगों का काम देखा और मैंने अपने आप से खा कि अगर यह एक्जीविट कर सकते हैं तो मैं क्यो नही कर सकती हो Martinez कॉपी मैंने बहुत बच्पन में इधर उधर कॉपी कर लिगर कर के अपने और किसी भी आर्टिस्ट के लिए अपना ओरिजिनल वर्क बहुत जरूरी होता है तो वहां मैं कॉन्फिटेंट थी कि मैं अगर कुछ करना चाहूं इस लाइन में तो मैं कर सकती हूं और अगर पहले शायद किसी ने धक्का मारा होता मुझे तो पहले शुरू हो जाता पर हर चीज अपने समय से होती है तो वह समय आ चुका था उसको मैंने रेकेगनाईज करा और मेरे फादर की शायद ब्लेसिंग समझी है मेरे मजर की ब्लेसिंग समझे कि मैंने सारा उनको जो टाइम दिया घर में रही तो बड़े फोकस तरीके से मैंने काम करा जा नॉर्मली जो आर्टिस्ट होते हैं वो पहले एक डमी यह कुछ एक स्क्रेबल को राफरेंस बनाते हैं तो आप किस तरह से अपना आर्ट वर्क करती हैं मैंने कभी कोई ब्लॉकिंग ब्लॉकिंग कभी नहीं करी मैं डिरेक्टली जाती हूं या पेपर पे या कैन्वस पे और विजुलाइजेशन की क्वालिटी जो है वो काफी अच्छी है मेरी मुझे दिखाई देता है अपने दिमाग में कि मुझे क्या बनाना है और कैसे लगना चाहिए ये नहीं कहती मैं कि जो मैं सोचती हूं वो ही बनता है लेकिन बहुत मतलब क्या कहना चाहिए 70-80% तक जो मैंने इमेजन करा है वो बन जाता है और फिर कुछ उसमें और अडिशन हो जाता है मैं स्पिरिच्छल हूं मेरा डेफिनेटली वर्क इलस्टेटिव जादा है पेंटली कम है और वो शायद इसलिए है क्योंकि कुछ कहीं सारे जो रीजनल आर्ट्स हैं हमारे उससे भी लिंक्ट है क्योंकि वो पेंटली नहीं होते जो रीजनल आर्ट्स है वो हमेशा थोड़े इलस्टेटिव होते हैं स्टोरी टेलिंग टाइप होते हैं उसमें मेरी रूची जादा है बहुत और जाते हैं लोग आते हैं कहते हम करिये लेकिर मैं किसी और के काम में नहीं बनना चाहती है यह चीज मैंने बिल्कुल डिसाइड कर लिए इसलिए मैं खुद गैलरी बुक करती हूं मैं जैसे कंबाइन शोज ग्रूप शोज होते हैं उसमें मैं जाना पसंद नहीं करती हूं क्योंकि मुझे लगता है कि ग्रूप शोज में जो क्यूरेटिंग है वो बहुत खराब है I'm sorry to say this अपना काम करती हूं जितना भी है अपने बलबोते पे क्योंकि जो भी चीज आप खुद करेंगे वो आपके कंट्रोल में है तो किस-किस मीडियम में आप काम कर रही है कैनवस पेपर दो चीज़े हैं अभी तक और सारे मीडियम मैं इस्तमाल करती हूं सिवाई ओइल्स के